हम्म, रुको क्वेश्चन निकाल रहे। देखो हम बता दे रहे कौन सा एक्सरसाइज से करा रहे हैं, तुम लोग अपना बुक खोल लेना तो ज़्यादा सही रहेगा। सागर हमको शायद भेजा था, एक सेकेंड रुक जाओ। देखो हम, हाँ हाँ हाँ, मेरा आवाज़ नहीं आ रहा क्या? हाँ बस ठीक। हम वो खोल रहे हैं, पेज खोल रहे हैं, रुक जाओ। हमको बस वो एक्सरसाइज के बाद भेजा नहीं तुम। देखो तुम लोग को बोल रहे पेज नंबर कौन सा, मेरे को पता नहीं ये कौन सा पेज नंबर है, पेज नंबर दिख नहीं रहा है। हाँ पेज नंबर है वन जीरो टू सेवन, ठीक है, पेज नंबर वन जीरो टू सेवन। खोल लो अपना तुम लोग अगर खोलना है तो। कौन लेफ्ट हो गया? ओ ठीक है। देखो हाँ इसमें क्या होता है, हम सीधा सम्स करने का तरीका बता रहे हैं, समझना, ठीक है, बहुत इजी है, आराम से तुम लोग प्रोसेस भी लर्न कर सकते। टेन पॉइंट एट है एक्सरसाइज तो नहीं पता, हम तो एग्जांपल करवा रहे हैं। हेलो, हाँ क्या हुआ बोल। अरे मेरा नहीं, रुक अभी पढ़ा रहे हैं, रात को फोन करेंगे, रख अभी दो घंटा बाद। हाँ बोलो। हेलो, अरे हम ये करवा रहे हैं, बेस थ्योरम के आगे वाला है ना, तुम्हारा एक्चुअल में तुम्हारा बुक पुराना है ना, हम बता रहे हैं, हम क्वेश्चन लिख रहे हैं, देखो तुम सब समझ आ जाएगा, क्वेश्चन बता दे रहे हैं हम। ये वाला क्वेश्चन है देखो, a bag A has three white balls, एक बैग ए है जिसके पास थ्री वाइट बॉल्स है, ठीक है, और दो ब्लैक बॉल्स है।
खाना दे क्या?
एकदम ध्यान से समझना, रुको थोड़ा जूम करने दो एक सेकेंड। हाँ एक ए बैग है, ठीक है, उसका पास थ्री वाइट बॉल्स है और दो ब्लैक बॉल्स है, ठीक है। और हम क्वेश्चन समझा रहे, तुम लोग देख लेना कौन सा एक्सरसाइज है, ठीक है, अभी उसमें टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। बी बैग है जिसमें दो वाइट बॉल है और पांच ब्लैक बॉल है, ठीक है। बोल रहा है एक बैग चूज करना है, कोई भी हम एक बैग चूज करेंगे, ठीक है, एक बैग चूज करेंगे और हम लोग को probability बताना है कि बॉल वाइट हो, हम लोग को probability बताना है कि बॉल वाइट हो। अब तुम एकदम ध्यान से समझना, ठीक है। हेलो, आवाज आ रहा है ना? हाँ देखो इस टाइप का सम्स में लॉजिक क्या होता है पहले हमको समझाने दो। देखो हमको probability, probability वाइट का निकालना है, ठीक है। तो कोई नॉर्मल आदमी रहेगा तो क्या करेगा, सबसे पहले वो बैग चुनेगा कि सीधा वाइट बॉल निकाल लेगा।
सबसे पहले बैग चूज करेगा ना, तुम समझ रहे हो क्या बोल रहे हैं? सबसे पहले दो बैग में से एक बैग चूज करना होगा और फिर उस बैग में से बॉल निकालेंगे। तो हम कैसे करेंगे ध्यान से समझना। तो सबसे पहले दो, पहला इवेंट मान लो इवेंट वन है choosing a bag, choosing a bag, सबसे पहले तो ये होगा, समझ रहा है? और इवेंट टू क्या होगा, इवेंट वन होने के बाद इवेंट टू क्या होगा, choosing a white ball, choosing a white ball. तो याद है ये हम लिखते थे, याद करो, E two by E one, इसका हम लोग हिंदी में क्या सीखे थे, ई टू होगा ई वन होने के बाद, तो सबसे पहले ई वन इवेंट हो जाएगा उसके बाद ई टू होगा ना। तो ये कंडीशनल probability है जो हम लोग सीखे थे उस दिन। कंडीशनल probability क्या बोलता है, कोई इवेंट हो चुका है उसके बाद कोई इवेंट कर रहा है, समझ आ रहा है? तो इसमें हम लोग का इवेंट वन हो चुका है, हम लोग इवेंट टू परफॉर्म करेंगे उसके बाद, समझ आ रहा है? पहले ये होगा फिर ये होगा ना। तो देखो सबसे, और इसका फॉर्मूला तुम लोग को याद होगा, हमको याद है। इसका फॉर्मूला क्या है था, याद है? हेलो, भूल गया फॉर्मूला, भूल गया इसका क्या था? P of A bar B होता है P of B divided by P, गलत लिख दिए सॉरी, एक सेकेंड, हम खुद ही गलत लिख दिए। P of A intersection B divide by P of B. अरे नहीं भाई, बेस थ्योरम नहीं है ये, हमको नहीं पता कौन सा थ्योरम है ये, हम तुमको सिखा रहे तुम सीख लो। अब हम एक्सरसाइज कहाँ से खोजे, कौन सा एक्सरसाइज है ये? total probability है शायद, ये total probability है, हाँ total probability है। बेस थ्योरम के आगे वाला एक्सरसाइज देखो, बेस थ्योरम है ना, उसके पिछला वाला एक्सरसाइज, आगे बोल रहे हैं, पिछला वाला एक्सरसाइज देखो, समझ आ रहा है? अरे तुम सम्स देखो ना भाई, सम सीख जाओगी तो देख लेना ना कहाँ सा कहाँ पे, सम समझो ना पहले। total probability, रुको हम पहले समझा दे रहे total probability क्या होता है। जैसे कोई इवेंट ए है वो कैसे होगा हम समझा दे रहे हैं, ठीक है। हम इसका फॉर्मूला लिख रहे हैं, हमको पूरा पेज का फोटो भी नहीं भेजा है ना, हमको दिख भी नहीं रहा है। मानो ए ऐसे करके इवेंट है, कैसे होगा हम समझा रहे हैं। P of event one into P of A event one plus P of event two, हम इसी क्वेश्चन से समझा दे रहे हैं। पी ऑफ ए इवेंट, बोलो कुछ बोल रहा है क्या?
नहीं नहीं छोड़ दो, हम समझा दे रहे, कोई दरकार नहीं है। हम जो समझा रहे, देखो इस ये जो फॉर्मूला है ना, ये क्या है तुमको अभी समझ आ जाएगा, ठीक है, तुमको अभी समझ आ जाएगा, दो सेकंड रिलैक्स करो, समझ आ जाएगा, ठीक है। हम इसी क्वेश्चन से तुमको समझा दे रहे हैं, हम यहाँ पे लिख रहे हैं, रुको इसको मिटाओ और इसको भी मिटाओ, ये तो वैसे याद होना चाहिए, ठीक है। रुको हम तुमको पूरा समझा दे रहे हैं, ठीक है। हम जो जैसे बुक में लिखा है वैसे लिख रहे हैं। सबसे पहले इवेंट वन क्या हो सकता है, इवेंट वन हो सकता है कि हम बैग वन चूज करें। इवेंट टू क्या हो सकता है कि हम बैग, ये बैग वन है, और इवेंट टू क्या हो सकता है, हम बैग टू चूज किए, ठीक है। समझो अब समझ आ जाएगा, हम बैग टू पकड़ लिए। और ए इवेंट क्या है, ए मेरा मेन इवेंट है, ये क्या है मेरा मेन, मेन इवेंट क्या था, बोला था व्हाइट बॉल निकालने ना, क्या है ए इवेंट क्या है बोलो, कि मेरा हम व्हाइट बॉल निकाल लिए, व्हाइट बॉल इज ड्रॉन या टेकन आउट, ड्रॉन मतलब क्या हुआ, टेकन आउट। तीन अलग अलग, देखो मेरे पास तीन सिचुएशन है। इवेंट वन की हम बैग, पहला बैग चूज किए, इवेंट टू हम दूसरा बैग चूज किए, और ए इवेंट क्या है, और इसका नाम चेंज कर दो नहीं तो तुम कंफ्यूज हो जाएगा, ये बैग वन है, ठीक है, ये बैग वन है और ये बैग टू है, ठीक है। समझो कैसे हो रहा है। अब स्टार्ट करते हैं, तो क्या क्या हो सकता है। देखो सबसे पहले बैग चूज करेंगे ना, देखो ड्राइंग सब जा रहे, देखो यहां से चालू होगा, हम यहां से चालू किए, देखो या, और यहां दो एरो बनाए हम, तो या तो इवेंट वन हो, हो सकता है या तो इवेंट टू हो सकता है। मतलब या तो हम बैग वन चूज करेंगे या तो हम बैग, बैग वन चूज करेंगे या तो हम बैग टू चूज करेंगे। उसके बाद क्या क्या हो सकता है, उसके बाद बैग वन चूज करने के बाद हम व्हाइट बॉल निकाले, हम व्हाइट बॉल निकाले, तो इसको कैसे लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे ना, इसको हिंदी में कन्वर्ट करो। इसको हिंदी में कन्वर्ट करने का मतलब क्या हुआ, व्हाइट बॉल निकाले, अरे ए इवेंट तब हुआ जब इवेंट वन हो गया, मतलब बैग वन चूज करने के बाद हम व्हाइट बॉल निकाले, इसका ये मतलब होता है। हिंदी में समझाए थे ना, ए का होने का चांस जब बी हो चुका हो, समझाए तो थे भाई। तो व्हाइट बॉल निकालने का चांस जब बैग वन चूज किए हो, इसका ये मतलब है व्हाइट बॉल होने का चांस जब बैग वन चूज किए हैं, समझा? इतना बड़ा लिखना पड़ रहा है। और इवेंट टू क्या है सोचो, इसके आगे बढ़े, देखो इवेंट टू क्या है कि हम बैग टू चूज कर लिए, तो इस ये कैसे लिखेंगे बताओ? देखो इस तरीके से लिखेंगे। इसका मतलब क्या है सोचो तो, इसका मतलब है व्हाइट बॉल निकालने का चांस जब बैग टू चूज किए है, व्हाइट बॉल निकालने का चांस जब हम लोग बैग टू सेलेक्ट किए है। ये डायग्राम समझ आया कि नहीं? एग्जाम में बनाना होगा इसको, एग्जाम में इसको बना के दिखाना पड़ेगा, समझ आ रहा है? हेलो, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, चुपचाप ये फॉर्मूला लगा दो। कौन सा फॉर्मूला? और ये फॉर्मूला क्या है? Total probability. Total probability ये फॉर्मूला क्या बोलता है? अगर कोई इवेंट, हमको कोई ए ए जैसे कोई भी इवेंट हुआ, मानो नहाना हो गया या कुछ भी हो गया, सामान उठाना कुछ भी, ठीक है, तो और वो दो दो चीज पे डिपेंड कर रहा है, जैसे इवेंट वन और इवेंट टू पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। तो कैसे होता है देखो, event probability of event one into ये, देखो हम तुमको समझा रहे हैं, ठीक है, एकदम इजी लॉजिक समझाते हैं। मानो हम यहाँ पे है, ठीक है, हम यहाँ पे है, सबसे मेरे को घर पहुँचना है, मेरा घर यहाँ है, ठीक है, तो यहाँ से दो गली है और यहाँ से भी दो गली है। सबसे पहले हम दो में से एक गली तो चूज करेंगे ना। मानो हम ये गली चूज किए, और ये गली चूज करने का मतलब इसमें और इसमें कौन सा तरीका था, दो तरीका था, तो दो तरीका लिख दिए। मानो एक और रास्ता है, चलो ऐसे लिख देते हैं, तो इसमें, इसमें और इसमें चूज करने का कितना तरीका होगा, वन बाई थ्री ना। यहां भी जाने का वन बाई थ्री चांस, यहां भी जाने का वन बाई थ्री। कैसे? देखो तीन में से कोई एक रास्ता चूज करना है ना सबसे पहले, इसमें से, इसमें से और इसमें से, तो उसका probability क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री। फिर मानो यहां से हमको यहां जाना है, तो इधर वापस कितना तरीका होगा, दो में से एक तरीका, तो हाफ हो जाएगा, कितना हो जाएगा, हाफ। फिर हम इन दोनों को क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई, तो मेरा फाइनल आंसर क्या आ जाएगा, one by three into one by two. तुम समझ रहे हैं, ये सिंपल रास्ता कवर करने का तरीका है। तो इसको हम लोग इसमें देख रहे हैं कैसे, अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो तुमको समझ आ जाएगा, ठीक है। देखो इसको मिटाओ, अरे बहुत इजी है, दो सम सिखाएँगे समझ आ जाएगा, मतलब क्या ही बोले, एकदम मजाक वाला एक्सरसाइज है ये। रुको इसको लोडिंग लेने तो पहले, बस तुम लोग को रीडिंग करने आना चाहिए। रीडिंग क्या बोलते हैं, ए का होने का तरीका जब बी हो चुका है, तो चलो हम लोग इसको सॉल्व कर देते हैं अब, ठीक है। क्वेश्चन, हाँ, तो अब एक एक करके निकालते हैं। सबसे पहले देखो, सबसे पहले दो में से probability of event one, probability of event one, तो probability ऑफ इवेंट वन क्या हो जाएगा बोलो, हाफ होगा, और probability ऑफ इवेंट टू भी हाफ हो जाएगा। अब बोलेगा कैसे, देखो दो में से एक बैग चूज करने का तरीका कितना होता है, वन बाई टू, समझ गया।
चूजिंग probability, समझ गए ना? probability इवेंट वन मतलब क्या, दो में से एक बैग चूज करना है। इवेंट टू भी क्या है, दो में से एक बैग चूज करना है। तो सबसे पहले probability ई वन और ई टू निकल गया, समझ गया। तीन बैग होता तो क्या होता, one by three, one by three, one by three, समझ आया? इसको देखो, इसको सम, इसको देखेगा ना तुम समझ जाएगा। देखो हम समझा रहे हैं, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, इधर जाने का रास्ता वन बाई टू, इधर भी जाने का रास्ता वन बाई टू। ये क्या है बैग वन, ये क्या है बैग टू, समझ आया यहाँ तक? यहाँ तक समझ आया? अब इसका आगे चलो, एक बार बैग वन चूज कर लिए, अब हम बैग वन चूज करने के बाद क्या निकालेंगे, व्हाइट बॉल। क्या निकालेंगे, व्हाइट बॉल। तो white ball bag one choose करने के बाद व्हाइट बॉल निकालने का कितना तरीका है, देखो कितना व्हाइट बॉल है टोटल, तीन, और टोटल बॉल कितना है, पांच, ठीक है। तो probability of drawing a white ball कितना हो जाएगा, हम इधर लिख दे रहे हैं, इसमें थ्री व्हाइट है और दो ब्लैक है, तो क्या हो जाएगा बोलो, थ्री बाई फाइव होगा, थ्री थ्री बाई फाइव होगा ना। तो देखो बैग वन चूज कर लिए, बैग वन चूज किए, बैग देखो तुम हिंदी में सोचो, बैग वन चूज करने के बाद तुमको क्या निकालना है, व्हाइट बॉल निकालना है तो हाँ बैग वन चूज कर लिए। तो बैग वन चूज करने के बाद व्हाइट बॉल निकालने का कितना तरीका होगा, टोटल बैग में कितना बॉल है, पांच, और व्हाइट बॉल कितना है, तीन। अरे probability क्या होता है, फेवरेबल बाई टोटल ना, तो फेवरेबल कितना है थ्री और टोटल कितना है फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, बैग टू चूज कर लिए। अब बैग टू चूज करने के बाद व्हाइट बॉल निकालने का कितना तरीका होगा, तो बैग टू पे चलते हैं। बैग टू में देखो दो व्हाइट है और पांच ब्लैक है, तो इधर बना दे रहे दो, दो वाइट है पांच ब्लैक है, कितना हो जाएगा टू बाई सेवन। और ये एक्चुअल में क्या है, इसको लिखने का तरीका क्या है, ये एक्चुअल में क्या पता है, P of A of event two, इसका हिंदी में कन्वर्ट करो, वाइट बॉल का probability जब बैग टू चूज की है, समझा, इसी को बोलते हैं ना वो, ए का होने का चांस जब बी हो चुका है, मतलब इवेंट टू हो चुका है। और ये जो थ्री बाई फाइव है ये क्या है, probability of A event one, मतलब इसका कन्वर्ट करो, वाइट बॉल चूज करने का तरीका जब बैग वन सेलेक्ट की है, समझ आया यहां तक आ गया? बस आप उठा के सबको फॉर्मूला में रख दो, बोलो probability ऑफ इवेंट वन क्या था, हाफ था, ये कितना आया ए और ई वन, कुछ नहीं करना है, इसको मल्टीप्लाई कर दो। देखो ना, देखो ऊपर वाला सारा मल्टीप्लाई कर दो, नीचे वाला सारा मल्टीप्लाई कर दो, और फिर टोटल को क्या कर दो, ऐड कर दो। देखो one by two into three by five plus one by two into two by seven, one by two into two by seven, जोड़ दो इसको, कितना आ रहा है three by ten plus two by, इधर से टू टू कट गया, इधर से टू टू कट गया, तो इधर कितना आएगा वन बाई सेवन। एलसीएम ले लो, एलसीएम लेके हम बता दे रहे कितना आएगा थर्टी वन बाई सेवेंटी। ये मेरा क्या आ गया आंसर। तुम देखो एक सम से सीख जाएगा अगर एक सम समझ गया तो। इसमें हम दस सम नहीं कराने वाले, दो चार सम्स कराएंगे समझ आ जाएगा। पहले बोलो समझ आया कि नहीं? ये आ गया तो बस हो गया काम। आप देखो एक और क्वेश्चन कराएंगे टफ वाला जो boards में आता है वैसा, ठीक है, और फिर उसके बाद उससे भी टफ कराएंगे तो तुम्हारा एक बार में गेम खत्म हो जाएगा, देख लो। चलो इसके बाद वाला सम्स देख लेते हैं। ये पता नहीं, ठीक है, क्वेश्चन हम, हम देखो क्वेश्चन अपना बुक में खोज लेना तुम लोग, हम अभी के लिए सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, देखो बोल रहा है,
तो क्या करें हम? आया तो हम क्या करें? हम उनको उसके पीछे दौड़ेंगे नहीं ना।
देखो ये एग्जाम्पल सिक्स है, एग्जाम्पल सिक्स में दिया हुआ है a fair dice is rolled, one turn ups and a ball is picked up at random from bag A. If two three turns up, a ball, uh, bag B को चूज करते हैं और four five six turns up, ball six को पिक करते हैं। हाँ रुको, हम तुम लोगों को ना क्वेश्चन भी दिखाए, अच्छा क्वेश्चन कहाँ से दिखाए, देखो तुम लोग एग्जाम्पल सिक्स अब तक देख लो एक बार बुक में, क्वेश्चन समझ लो। A fair dice is rolled करके है, ऐसे करके क्वेश्चन है। हाँ ये सही बोला, ये सही बात बोल दिया, भेज दे रहे रुको। देखो ये क्वेश्चन करा रहे हैं अभी, क्वेश्चन देख लो, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करते हैं। देखो क्वेश्चन सिर्फ समझना है, है बहुत आसान, ठीक है। देखो अब हम एक एक करके समझा रहे हैं। बोल रहे हैं एक डाइस को रोल किए, एक डाइस को रोल किए, बोल रहा है अगर वन आया तो हम बैग ए को चूज करेंगे। समझो हम इधर ड्राइंग बना रहे हैं, अगर मेरा वन आया डाइस के ऊपर तो हम बैग वन को चूज करेंगे, ठीक है। अगर मेरा टू या टू या थ्री में से कुछ आया तो हम बैग टू चूज करेंगे, और अगर मेरा फोर फाइव सिक्स आया, फोर फाइव सिक्स आया तो हम बैक, बैग थ्री को चूज करेंगे, ठीक है। हेलो, ठीक है, समझ आ रहा है? तो सबसे पहले तीन इवेंट होगा। तीन इवेंट क्या हो गया? इवेंट वन हो जाएगा बैग वन चूज किए, इवेंट टू हो जाएगा बैग टू चूज किए, इवेंट थ्री हो जाएगा बैग थ्री चूज किए। ठीक है, अब मेरा बात सुनो, probability ऑफ इवेंट वन क्या होगा, कोई बता सकता है? कोई बता सकता है probability ऑफ इवेंट वन क्या होगा? अब तुम बोलेगा भैया यहाँ तो हम बता दे रहे, तुम बोलेगा भैया यहाँ तो तीन रास्ता है, one by three, one by three, one by three, जो कि गलत होगा। इधर ही हम बना के समझा दे रहे, ये जो तुम सोच रहे हो ना one by three, one by three, one by three, ये गलत होगा। अब हम बता रहे क्यों। देखो ये जो इवेंट है क्या ये किस पे डिपेंड कर रहा है? डाइस में कितना आया। तो जब डाइस में वन आएगा तब तुम बैग वन उठाएगा, जब डाइस में टू थ्री आया तब तुम बैग टू उठाएगा, और जब थ्री फोर फाइव सिक्स आया तब तुम बैग थ्री उठाएगा ना। तो इसका मतलब इवेंट, इवेंट वन किसके बराबर है? जब डाइस में वन आए, हम इधर लिख दे रहे हैं इवेंट वन किसके बराबर है, जब डाइस में वन आए, और डाइस में वन आने का चांस कितना होता है? probability कि डाइस के ऊपर वन बाई सिक्स। कैसे? सैंपल स्पेस कितना है? One two three four five six, sample space कितना है? सिक्स है। तो फेवरेबल बाय आउटकम, तो probability ऑफ वन कितना हो गया? वन बाई सिक्स। कोई दिक्कत? तो मतलब probability ऑफ इवेंट वन क्या हो गया कि probability कि डाइस के ऊपर वन आए, जिसका क्या हो जाएगा? वन बाई सिक्स। समझ आया? चलो probability ऑफ इवेंट टू, इसका मतलब क्या हुआ कि probability जब डाइस में टू और थ्री आए, मतलब मेरा कितना हो जाएगा? टू बाई सिक्स। और probability ऑफ इवेंट थ्री क्या हो गया कि मेरा डाइस में फोर फाइव सिक्स आए तो मेरा ये कितना हो जाएगा? थ्री बाई सिक्स, जो कि होता है हाफ। तो हम डायरेक्ट यहाँ पे हाफ ही लिख दे रहे हैं। यहाँ तक कोई डाउट है? नहीं होना चाहिए। हाँ काट दे रहे हैं, काटे नहीं हम, वन बाई थ्री हो जाएगा। ठीक है, इधर तो ये वाला पा, ये गलती से भी मत कर देना, मतलब जनरली बैक का क्वेश्चन आता है ना, फट से हम लोग one by three, one by three, one by three लिख देते हैं, क्योंकि तीन रास्ता में से एक रास्ता चूज करने का तरीका कितना होगा? वन बाई थ्री ना। बट हम लोग इस केस में नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ पे बैग उठाने का तरीका किस पे डिपेंड कर रहा है। जैसे एक तो और समझाते हैं, देखो हम बोले दो बैग है, हम बता रहे जैसे एक तो बताते हैं दो बैग है, ठीक है, हम बोले बैग वन उठाएँगे जब हेड्स आए और बैग टू उठाएँगे जब टेल्स आए। अब लकीली हेड आने का तरीका कितना होता है? वन बाई टू होता है, और टेल आने का तरीका भी कितना होता है? वन बाई टू ही होता है। समझ रहे हैं?
हम्म ठीक है, छोड़ो, आगे बढ़े, आप समझ गया होगा। तो सबसे पहला टास्क तो हो गया, हम लोग बैग उठा लिए। तो इतना क्वेश्चन पढ़ के हम लोग इतना कुछ कर चुके हैं। अब आगे पढ़ते हैं। बोल रहा है बैग उठाने के बाद, ठीक है, a bag is selected and a ball is drawn, find the probability that a red ball, कि बैग में क्या है, रेड बॉल है, ठीक है, ओके। और हमको, हम लोग को डेटा लिखना पड़ेगा कौन कौन सा बैग में क्या है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं बैग वन में, जूम कर लेते हैं, बैग वन में है, बैग वन में क्या क्या है, bag A contains three red two white, तीन रेड है और दो वाइट बॉल है। बैग टू के अंदर देख लेते हैं, बैग टू के अंदर है थ्री रेड फोर वाइट, और बैग थ्री में है, बैग थ्री में है, बैग थ्री कहाँ है, फोर रेड पांच वाइट। समझ आया हमको? देखो ये इवेंट वन, इवेंट टू और इवेंट थ्री हुआ ना, एक और इवेंट क्या होगा, ए इवेंट, ए इवेंट क्या होगा कि हम बैग से बॉल उठाया और वो क्या है, रेड आए।
हाँ लेना हमको दिखेगा तो हम देखेंगे नहीं। दो किलो में ज्यादा हो जाएगा का हमको नहीं समझ में आ रहा है।
क्या उठाए, बैग से बॉल उठाए, रेड आए, ball drawn is red, ball drawn is red.
बहुत ज्यादा हाँ। नहीं पहले दिखाओ।
समझ आया? ऐसे करके एग्जाम में लिखना होगा। हेलो, इवेंट वन मतलब बैग वन, इवेंट टू मतलब बैग टू, इवेंट थ्री मतलब बैग थ्री। ए इवेंट क्या है, रेड बॉल इज ड्रॉन, ठीक है। तो अब देखते हैं यहाँ पे फिर से ड्राइंग बनाते हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ गए, ये हुआ बैग वन, यहाँ से यहाँ गए बैग टू, और यहाँ से यहाँ गए बैग थ्री। तो बैग वन जाने का तरीका कितना था, बैग वन जाने का तरीका कितना था, one by six, one by six. Bag two का था वन बाई थ्री, उसका था वन बाई टू। यहाँ जाने का तरीका था वन बाई थ्री, इसका जाने का तरीका था वन बाई टू। समझ आया यहाँ तक? हाँ। अब बैग वन में जाने के बाद हमको बोला probability निकालो कि रेड बॉल आया, probability निकालो कि क्या है, रेड बॉल। बैग टू में भी जाने के बाद probability निकाले कि रेड बॉल, रेड बॉल, तो कितना हो जाएगा देख लेते हैं। रेड बॉल तो तीन कितना हो जाएगा, तीन बाई पाँच, तीन बाई पाँच, इधर हो जाएगा तीन बाई सात, और इधर हो जाएगा चार बाई नौ, चार बाई नौ। और इसको ये एक्चुअल में क्या है, कोई बोलेगा probability रेड बॉल उठाए जब बैग वन चूज किए, तो probability ए का होने का चांस जब इवेंट वन हो, ये क्या है, probability ए का होने का चांस जब बैग टू उठाए, और ये है probability ए का होने का चांस जब बैग थ्री उठाए। इधर तो कोई दिक्कत है, इधर तक कोई आंसर तुमको पता है क्या होगा, जल्दी से बता दो। probability ए होगा, probability ए होगा, याद है, probability of event one into probability of A E one, जल्दी से लिख लेते हैं, plus probability of E two into probability of A E two plus probability of E three Into probability of A bar E three, ठीक है। फटफट डाल दो, उतना देखना नहीं है। One by one, one by six into three by five, one by six into three by five, ठीक है, plus one by three into three by seven, और लास्ट में क्या है, one by two into four by nine ना, one by two into four by nine, ठीक है। जोड़, ये देखो, ये कल थ्री से सिक्स कट गया, टू आ गया, तो इधर आ गया वन बाई टेन, इधर से थ्री थ्री कट गया, इधर से आ गया वन बाई सेवन, इधर से टू टू जा कट गया, इधर आ गया टू बाई नाइन, ठीक है। इसको तुम लोग सॉल्व कर लेना, डायरेक्ट आंसर बता रहे हैं, कैलकुलेटर से ही तुम लोग करने वाला है। आंसर आएगा two ninety three by six hundred thirty. LCM लेगा ना, एलसीएम लिख देते हैं, एलसीएम आएगा सिक्स हंड्रेड थर्टी, यहाँ आ जाएगा सिक्सटी थ्री, यहाँ आ जाएगा नाइन्टी। तुम लोग तो कैलकुलेटर से ही करेगा, हमको पता है। और ये आ जाएगा तुम्हारा आंसर। समझ आया? अरे तुम लोग को करा रहे, तुम लोग कॉपी में लिख रहा है कि नहीं, किसी देख रहा है? हाँ लिखो लिखो, वापस हम इधर रुक जा रहे हैं, लिख लो। हम कब लिखेगा, ठीक है, ये बात भी सही है। हाँ हाँ ठीक, आगे बढ़ रहा है। हाँ लिख लेना, बट याद से लिख लेना। देखो ये, ये था क्या, जब तीन इवेंट एक बार में तीन बैग चूज करने का, तो दो टाइप का क्वेश्चन सिखा दिए। अब हम लोग ऐसा क्वेश्चन सिखाएँगे जिसमें ये वाला मेथड लगेगा। एनसीआर था ना, कॉम्बिनेशन, एक दो तीन चार पांच, पांच में से दो बॉल उठाने का तरीका क्या होगा, फाइव सी टू, याद है? हाँ हाँ, तो याद है पांच में से दो बॉल उठाने का तरीका क्या होगा, फाइव सी टू, ठीक है। हाँ अभी तक हम लोग क्या कर रहे थे, अब समझना। देखो हम तुमको इसी क्वेश्चन में सिखा देंगे, तुम अभी समझ जाएगा। हम लोग इतना देर से क्या किए, हम लोग बैग वन चूज किए, फिर बैग वन में एक बॉल, एक रेड बॉल उठाने का तरीका देख रहे हैं। कितना रेड बॉल, एक रेड बॉल। क्या दो रेड बॉल उठाए हम लोग? नहीं, हम लोग सिर्फ एक रेड बॉल उठाए। तो दो रेड बॉल उठाने का तरीका क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा ना, उसमें क्या लग जाएगा, कॉम्बिनेशन थ्री सी टू, याद है? जैसे एक बार एक तो क्वेश्चन करा दे रहे, जैसे एक दो तीन चार पाँच है, हम अभी समझा दे रहे, पांच रेड बॉल है, हम सिखाए थे, भूल गया होगा। हम बोले पांच में से दो बॉल उठाने का तरीका, हम बोले एक बैग में पांच रेड बॉल है, ठीक है, और तीन वाइट बॉल है, ठीक है। हम बोले probability कि हम रेड बॉल उठाए, दो रेड बॉल, क्या दो रेड बॉल, क्या होगा? सबसे पहले total probability, टोटल दो बॉल उठाने का तरीका कितना हो जाएगा, five plus three eight, eight C two, क्या हो जाएगा, एट सी टू। आठ में से दो बॉल उठाने का तरीका, ये, ये क्या हो गया, सैंपल स्पेस, क्या हो गया, सैंपल स्पेस, ठीक है। तो दो रेड बॉल उठाने का तरीका क्या हो जाएगा, रेड बॉल कितना है, पांच, तो five C two divided by eight C two, याद आ गया।
और वाइट बॉल उठाने का तरीका कितना हो जाएगा, three C two divided by eight C two, ये याद है कि नहीं? हाँ, तो बस हम लोग जो दूसरा सम्स करने वाले हैं वो इसी पे बेस्ड है। ये क्या है, इसी पे बेस्ड है। बाकी सब चीज क्या होगा, सेम होगा, मतलब जो ड्राइंग बना रहे वो सेम होने वाला है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं रहने वाला है। तो चलो अगला क्वेश्चन कर लेते हैं और ये टॉपिक खत्म हो जाएगा, फिर बेस थ्योरम देखेंगे। बहुत इजी है, देख लो, यही सब boards में आता है छः मार्क्स वाला क्वेश्चन में, कुछ भी आ सकता है, बेस थ्योरम भी आ सकता है, ये भी आ सकता है, ये चार मार्क्स में भी आ सकता है, छः मार्क्स में भी आ सकता है। देखो आगे बढ़े, ठीक है। हाँ, bag A contains four black six red ball, ठीक है, एक बैग ए है, ठीक है, और इसमें है फोर रेड बॉल्स, सिक्स, एक सेकेंड गलत लिख दिए, हाँ कितना ब्लैक है, फोर ब्लैक बॉल्स है और सिक्स रेड बॉल्स है। ब्लैक एक बैग बी है उसमें सेवन ब्लैक बॉल्स है और थ्री रेड बॉल्स है, ठीक है। फिर से डाइस वाला आ गया, फिर से डाइस वाला गेम आ गया। क्या बोल रहा है, एक डाइस अब रोल किए, अगर वन टू आया तो बैग ए उठा रहे। देखो अगर वन टू आया डाइस में तो हम बैग ए उठाएँगे। कौन सा बैग उठाएँगे, बैग ए, ठीक है। हाँ समझ आ गया होगा। और हम लोग ना बैग वन बैग टू रखते, ठीक है, ए भी लिख देंगे, कोई दिक्कत, कंफ्यूज मत होना बस। और वो कब उठाएँगे, हाँ देखो वन टू नहीं आया तो क्या क्या आएगा, थ्री फोर फाइव सिक्स। जब ये आएगा तो हम कौन सा बैग उठाएँगे, बैग बी। तो सबसे पहले हम लोग इवेंट लिख लेते हैं। देखो इवेंट वन क्या होगा कि हम बैग ए चूज किए, क्या चूज किए, बैग ए को चूज किए। इवेंट टू हो जाएगा कि हम बैग बी को चूज किए, ठीक है, समझ आया। और main event, event E E E E क्या है कि हम बैग, बैग से, बैग में से मेरा ब्लैक बॉल आया, black ball is drawn, black ball is drawn, हम जो बॉल निकाले वो क्या है, ब्लैक। इसको मेन इवेंट लिखते रहे, मेन इवेंट ये क्या है, मेन इवेंट क्या होता है, जब बैग चूज कर लिए उसके बाद उठाएँगे, समझा। पिछला क्वेश्चन में हम लोग इसी को ए लिख रहे थे बार बार, याद है कि नहीं? वैसे ही करते क्या, ए लिख के ही कर दे क्या, कि समझ जाएगा।
बोर्ड में कैसे भी लिख सकता है, ई लिखो, जेड लिखो, डब्ल्यू लिखो, उससे क्या फर्क पड़ता है, ई लिख दो, कोई बात नहीं है, ई वे ई, ठीक है, ई लिख दो। तो चलो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बोलो probability ऑफ इवेंट वन क्या होगा? probability ऑफ इवेंट वन किसके बराबर है कि जब डाइस में मेरा क्या आ जाए, वन और टू आ जाए, तो कितना होगा, टू बाई सिक्स। और probability ऑफ ई टू क्या हो जाएगा कि मेरा डाइस में थ्री आ जाए, फोर आ जाए, फाइव आ जाए, सिक्स आ जाए, क्या हो जाएगा, फोर बाई सिक्स। तो ये हो गया वन बाई थ्री और ये हो गया टू बाई थ्री। समझ आया यहाँ तक? ठीक है। अब यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे आ जाते हैं, हम बैग चूज कर लिए। पहला ये बैग ए है और ये बैग बी है। बैग ए चूज करने का तरीका कितना हो गया, कितना आया था, one by three, one by three, और इसको चूज करने का तरीका हो गया टू बाई थ्री। अब बैग ए चूज कर लिया, अब हम क्या निकालेंगे, ब्लैक बॉल, ब्लैक बॉल निकालेंगे। तो बैग ए चूज करने के बाद ब्लैक बॉल निकालने का कितना तरीका होगा, तो हमको पीछे जाना पड़ेगा। देखो बैग ए में क्या है, चार ब्लैक है, सिक्स रेड है, ठीक है। तो हम इधर बना दे रहे हैं, बैग ए में चार ब्लैक है और सिक्स रेड बॉल है, तो कितना हो जाएगा बोलो। और हमको कितना बॉल उठाना है, दो बॉल उठाना है, दो बॉल। तो नीचे कितना आ जाएगा, टेन सी टू, और ऊपर कितना आ जाएगा, फोर सी टू। ये कोई दिक्कत है तो बोल दो। समझ आ गया। टेन सी टू क्या है, दस बॉल में से दो बॉल उठाने का तरीका, और फोर सी टू क्या है, चार ब्लैक बॉल में से दो बॉल उठाने का तरीका। समझ आ गया। हाँ, और इधर कितना बॉल था, सात ब्लैक तीन रेड, तो कितना हो जाएगा, नीचे आ जाएगा टेन सी टू और ऊपर आ जाएगा सेवन सी टू। समझ आ गया यहां तक। और ये एक्चुअल में क्या है, ई इवेंट, ई इवेंट होने का चांस जब इवेंट वन हो चुका है, ई इवेंट होने का चांस जब इवेंट टू हो चुका है। ई इवेंट क्या है, ब्लैक बॉल उठाने का तरीका, ब्लैक बॉल उठाने का तरीका जब हम बैग वन चूज किए हैं, हिंदी में कन्वर्ट करो, ब्लैक बॉल उठाने का तरीका जब हम लोग बैग टू चूज किए। बस अब सम्स खत्म हो चुका है, तुम लोग को पता है। मैं तो आंसर क्या हो जाएगा, probability ऑफ ई क्या आ जाएगा, probability of event one into probability of E bar E one plus बोलो probability of E two probability of E bar E two. खत्म, डाल दो चुपचाप, one by three into four C two divided by ten C two, ठीक है, इसको कैलकुलेट कर लेना, plus two by three into seven C two divided by ten C two. समझ आ गया, खत्म सम। इसको कैलकुलेट कर लेना कैलकुलेटर से, जो भी आएगा वो तुम्हारा क्या है, आंसर है भैया।
ठीक है, बट एक्चुअल एक्चुअल क्वेश्चन कुछ अलग ही था, हम लोग कर कुछ और दिए, ठीक है। बट ये भी सही है। ये कब, ये क्या क्वेश्चन है कि हम बॉल उठाए दोनों ब्लैक है। अब मानो क्वेश्चन चेंज करते हैं, हम बोले कि बॉल, देखो एक ही क्वेश्चन में सब हो जाएगा। हम बॉल पिक किए, देखो क्वेश्चन देखो, हम एक ही क्वेश्चन में सब समझा दे रहे, ठीक है। हमको कोई बोलता probability कि हम दो बॉल उठाए और दोनों रेड है, क्या बोले? probability कि हम दोनों बॉल उठाए दोनों रेड है। तो सबसे पहले बोलो यहां से यहां गए, यहां से यहां गए, बैग ए में आए, बैग बी में आए। चलो तुम बताओ सागर, बैग ए में जाने का तरीका कितना था? वन वन बाई थ्री था, इसका तरीका था टू बाई थ्री, ठीक है। अब बैग ए में क्या क्या था? अ, चार ब्लैक सिक्स रेड, चार ब्लैक सिक्स रेड, और बैग बी में था सात ब्लैक तीन रेड। और हम लोग कितना बॉल उठाएंगे? दो रेड बॉल उठाएंगे, यहाँ पे भी दो रेड बॉल उठाएंगे। बोलो क्या होगा यहाँ पे? हाँ, six C two divided by ten C two, यहाँ पे क्या होगा? टेन सी टू। और ये एक्चुअल में क्या है? Probability of event E by E one, probability of event E, E, E two, और ई क्या है? Red ball, picking a red ball, ठीक है, याद रखना। तो बस ये भी तुम समझ चुका है। तो probability फाइनल आंसर क्या हो जाएगा? E, probability of E, E one into probability of E जब इवेंट वन हो चुका है, plus probability of event two जब probability of E two bar, sorry E bar E two, ठीक है। इसको हटा दो, ये क्या हैंडराइटिंग लिख रहे हैं भाई, ठीक है। तो कितना हो जाएगा? One by three into six C two by ten C two, ये कैलकुलेट कर लेना। और यहाँ हो जाएगा two by three into three C two by ten C two, खत्म हो गया। तो अब ये था सेकंड क्वेश्चन, मतलब हम एक ही क्वेश्चन में तुमको तीन वैरायटी दिखा रहे हैं। पहला क्या था? ये था। पहला क्या था? ये था। दूसरा क्या था? ये था। और तीसरा क्या होगा? एक और करते चलो, अलग मजा। तीसरा बोले कि हम बॉल पिक किए, हम बॉल पिक किए, उसमें से एक ब्लैक आया और एक रेड आया। तो समझा क्या बोले? एक ब्लैक आया और एक रेड आया। तो देखते हैं, सबसे पहले बैक चूज करेंगे तो ऊपर चल जाते हैं, वन बाई थ्री जैसे था वही होगा, टू बाई थ्री, ठीक है। बैग ए में आ गए, बैग बी में आ गए, बैग ए में आगे बढ़ेंगे। बैग ए में क्या क्या था? चार ब्लैक छः रेड। ब्लैक बी में था ब्लैक बी में था सात ब्लैक तीन रेड। अब हम क्या पिक करेंगे, एक ब्लैक एक रेड, एक ब्लैक एक रेड। एकदम इजी है। बोलो चार ब्लैक में से एक, एक ब्लैक उठाने का तरीका क्या होगा, फोर सी वन। छह रेड में से एक रेड उठाने का तरीका सिक्स सी वन। नीचे क्या होगा, टोटल कितना बॉल उठा रहा है, टेन सी टू, क्योंकि दो बॉल उठा रहे हैं ना। यहां क्या होगा बोलो, seven C one into three C one divided by ten C two, खत्म। और ये क्या है, probability of event by event one, probability of event by event two. और इवेंट क्या है, इवेंट ये है, इवेंट है जब हम बॉल उठाए एक ब्लैक आया और एक रेड आया, समझा। और तुमको पता है डायरेक्ट लिख दे रहे वन बाई थ्री इंटू जो भी ये है इसको डाल देना, plus two by three into जो भी ये है इसको डाल देना, और यहाँ पे इसको डाल देना, खत्म। ठीक है। अब भाई अब इसमें तुम लोग गलती किया ना तो छोड़ दो, हम कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। क्या ये, अरे देखो ये बेस, देखो probability का जो एग्जाम में तुम्हारा क्वेश्चन आएगा ना, तुमको कभी लिखेगा नहीं जिंदगी में कि बेस थ्योरम में क्या है, तुमको खुद से समझना होगा। तो, तो ये है total probability का क्वेश्चन। अब हम लोग बेस थ्योरम देखने वाले हैं, समझ रहे हैं। ये ऐसा, ये देखो तुमको क्वेश्चन को थोड़ा याद रखना पड़ेगा। जैसे ये तुम टाइप का क्वेश्चन अब समझ जा रहा होगा कि क्या है, ठीक है। अब तुम ये क्वेश्चन आएगा तो हमको तो नहीं लग रहा गलत करना चाहिए, ठीक है। अब तुम हमको अगला एक्सरसाइज का फोटो भेजो, तुमको बोले थे तो तुम भेजा ही नहीं है। वाह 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 वाह, भेजो भेजो, अगला एक्सरसाइज भी कराना है, भेजो। हाँ भेजो, हम पॉज कर रहे हैं, हमको इसके बाद वाला एक्सरसाइज का भेजो, ठीक है। ओए तुमको समझ आया कि नहीं?
ठीक से समझा दो।
हाँ भेजो जल्दी भाई। बेस थ्योरम आ गया at last. Bayes theorem, let's learn Bayes theorem. सीधा सम्स कराएंगे, सम से सिखाएंगे, कुछ बेसिक ज्ञान नहीं, ठीक है। देखो अब बोल रहा है एक मैन्युफैक्चरर यूनिट है, दो मैन्युफैक्चरर होता है ना, दो ठो है, एक्स और वाई। हाँ थोड़ा रुको, अजीब है ये, पहले थोड़ा ऐसा कराते कि समझ आ जाए, पहले ही मैं कंफ्यूज हो जाएगा। रुक जाओ एक सेकेंड, करा सकते हैं, ऐसा कुछ बात नहीं है, ठीक है, इसी को कराते, छोड़ो। देखो हम समझा रहे हैं, दो कार मैन्युफैक्चरर कंपनी है, एक हो गया एक्स, एक हो गया वाई, ठीक है। अब सुनो, हम पढ़ रहे हैं, plant X manufacture 70% of the car and plant Y 30%, ठीक है। ये 70% ऑफ द कार बनाता है और ये 30% ऑफ द कार बनाता है। दोनों क्या बना रहा है? कार बना रहा है। हम सिर्फ लाइन रीड कर रहे हैं, कुछ नहीं। 80% of the car at plant X and 90% of the car at plant Y are rated of standard quality. Standard quality यहाँ लिखो, स्टैंडर्ड मतलब गुड क्वालिटी समझ सकते हैं। स्टैंडर्ड क्वालिटी कितना परसेंट है स्टैंडर्ड क्वालिटी इसका? 80%, और इसका स्टैंडर्ड क्वालिटी है 90%। यहाँ तक कोई दिक्कत है? A car is chosen and is found to be of standard quality. एक इवेंट हुआ, एक इवेंट हुआ, क्या इवेंट हुआ बोलो तो? कार चूज किए और वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का निकला। क्या निकला? स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड क्वालिटी का निकला। हमेशा इवेंट ए, ए हटा दे रहे हैं हम, एक काम करें ई लिख दे रहे हैं, क्योंकि ई से हम लोग का आदत हो गया है, ठीक है। हम ई लिख दे रहे हैं कि तुमको रटा जाए ई, ठीक है। ई मतलब इवेंट, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं। What is the probability that it has come from plant X? क्या बोल रहे हैं? probability निकालो कि ये जो स्टैंडर्ड क्वालिटी का कार आया वो प्लांट एक्स से आया। कहाँ से आया? प्लांट एक्स से आया। मतलब कुछ लग रहा है कंडीशनल probability जैसा है, लग रहा है ना कुछ कंडीशनल probability जैसा है। चलो अब करते हैं, देखो सुनो, हम यहाँ लाइन से लिख रहे हैं इवेंट वन। इवेंट वन क्या है कि जो मेरा कार बना है वो एक्स कंपनी से बना है। कार कहाँ से बना है? एक्स कंपनी से। इवेंट टू है कि मेरा जो कार बना है वो वाई कंपनी से बना है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। एक एक करके करते हैं। Probability of E one, E one, probability of E one क्या होगा सोचो। सब देखो, अभी हम स्टैंडर्ड क्वालिटी खराब क्वालिटी नहीं देख रहे, हम सिर्फ देख रहे हैं कि कार, कार जो एक्स कंपनी से आया उसका चांस कितना होगा। कार जो एक्स कंपनी से आया उसका चांस कितना होगा? 70%। ये डायरेक्ट दिया ही हुआ है तुमको 70%, मतलब सेवेंटी बाई हंड्रेड, जो कि कितना होता है 0.7, सेवन बाई टेन लिख के भी छोड़ सकता है, 0.7 भी लिख सकता है, सेवन बाई टेन लिख दे रहे हैं। कार जो वाई कंपनी से आया, मतलब इसमें सिर्फ कार का बात कर रहे हैं, स्टैंडर्ड क्वालिटी खराब क्वालिटी का बात नहीं कर रहे हैं, समझो, तुम समझ रहे हैं, ओनली कार का बात कर रहे हैं। तो probability इवेंट टू क्या होगा? 30%।
समझा? कितना हो जाएगा बोलो? थ्री बाई टेन। अब अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं, एकदम ध्यान, लाइन बाय लाइन। देखो सबसे पहले इवेंट वन हुआ कि कार कार इवेंट वन से बना हो, फिर इवेंट टू हुआ कि कार कहाँ से बना हो, आ, मतलब इवेंट वन मतलब एक्स कंपनी से और वाई कंपनी से। यहाँ तक समझ आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद बोल रहा है कि कार जो चूज किए वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का भी हो। यहाँ भी जो कार चूज किए वो क्या होना चाहिए, स्टैंडर्ड क्वालिटी का। किसका? स्टैंडर्ड क्वालिटी। तो चलो चलते हैं। देखो तो इस ये एक्चुअल में क्या निकाल रहे हैं हम लोग, probability, probability of E slash E one. इसका मतलब क्या हुआ, कार जो उठाए वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का है और वो कंपनी एक्स से आया है। देखो ई इवेंट क्या था, car chosen is of standard quality. और ये मेरा क्वेश्चन है, ये मेरा क्वेश्चन है, ठीक है, ये क्वेश्चन है, इसको मत कंफ्यूज, ये क्वेश्चन है मेरा। ये क्या है, क्वेश्चन कि मेरा एक्स प्लांट से कितना probability है, ठीक है। देखो तो और यहाँ पे हम लोग क्या निकाल रहे हैं, पी ऑफ ई स्लैश बोलो ई टू, ठीक है। तो देखो तो ई स्लैश ई वन कितना दिया हुआ है, एट्टी परसेंट। कितना दिया हुआ है, एट्टी परसेंट। तो डायरेक्ट एट्टी परसेंट लिख दो, एट्टी परसेंट मतलब एट्टी बाई हंड्रेड मतलब एट बाई टेन। कोई दिक्कत? यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या दिया है, नब्बे परसेंट, तो नाइन्टी परसेंट मतलब नाइन बाई टेन। यहाँ तक कोई दिक्कत है? यहाँ तक कोई दिक्कत है भाई? हेलो, नहीं ना? अब मेरा फाइनल आंसर कैसे होगा, यहाँ तक सब निकाल लिया ना। फाइनल आंसर देखो हम लोग क्या करेंगे, देखो हम लोग निकाल रहे हैं ये, इसको रिवर्स ऑर्डर में लिखते हैं, इस तरीके से लिखते हैं। देखना E one, E one by A. अब तुम बोलेगा ई वन क्या है, समझा रहे, इसका पहले देख लो ये कैसे लिखते हैं। देखो एकदम ध्यान से समझना, एक सेकंड रुको तो मेरा फोन आ रहा है। हाँ, ये होगा probability of E one into probability of E by E one divide by सब कुछ जो जो बचा है, E one probability of E by E one, हम समझा दे रहे हैं, डरो मत, probability of E two into probability of E bar E two, हम समझा रहे हैं, टेंशन मत लो। देखो हम एकदम अच्छे से समझा रहे हैं, ठीक है। देखो ये जो बेस थ्योरम है ना, ये क्या बोलता है, एकदम ध्यान से समझो।
कार जो चूज किए वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का होना चाहिए और एक्स फैक्ट्री से आना चाहिए। तुमको बस मैच करना होगा ये कहाँ का बात बोल रहा है। तो जब तुम फाइनल आंसर लिखाएगा तुम कैसे लिखेगा, उल्टा। क्या लिखेगा, कैसे लिखेगा, उल्टा लिखेगा, ई वन बाई ए, और बाकी सब चीज सेम है जो अभी total probability में पढ़े थे ना, सेम। बट तुमको देखना पड़ेगा कि अगर मानो हमको बोलता फैक्ट्री वाई से आ रहा हो, क्या होता पता है, देखो लिखते इधर probability ऑफ ई टू, देखो बताओ भाई, यहाँ ए नहीं होगा, यहाँ ई होगा, हम लोग ए नहीं लिए, हम लोग ई लिए, ठीक है, हम लोग क्या लिए है ई, हम गलती से ए लिख दिए, यहाँ क्या होगा ई होगा, ठीक है। बोलो probability of E two E हो जाएगा probability of E two into probability of E bar E two, यहां तक कोई दिक्कत है नहीं। डिवाइड बाई, मतलब जो यहां पे लिखते हैं, जो यहां पे लिखते हैं ऊपर में उसी वाला को लिखते हैं, ऊपर में उसी वाला को लिखते हैं, डिवाइड बाई नीचे सब कुछ आ जाता है। क्या क्या आ जाएगा बोलो, नीचे आ जाएगा E one into E by E one plus probability of E two into E by E two. यहां तक कोई दिक्कत हुआ तो हम दोनों सॉल्व कर सकते हैं। तुमको वैल्यू पुट करना आता ही है, वैल्यू पुट नहीं कर रहे, समझ जाएगा ना कि हम डाल दे, चलो डाल देते हैं। probability ऑफ ई वन कितना था, सेवन बाई टेन था, तो चलो यहाँ पर डालो seven by ten into E by E one कितना था, eight by ten, eight by ten numerator में ये आ गया, डिवाइड में क्या आ जाएगा देखो, डिवाइड में यही फोटो कॉपी होगा, फोटो कॉपी कर दो, seven by ten into eight by ten, अरे सेम ही चीज लिखा हुआ है ना से, और इसको बस देख लो ये कितना था, थ्री बाई टेन और nine by ten, three by ten into nine by ten. कोई दिक्कत भाई, कोई दिक्कत हो रहा है? ठीक है, इसका भी देख लेते हैं, इसका क्या हो जाएगा देखो, three by ten into nine by ten, divide में आ जाएगा seven by ten into eight by ten plus four, same copy same photo, three by ten into nine by ten. इसको कैलकुलेट कर लेना, तुम्हारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। और देखा जाए देखो ऊपर कितना आएगा, फिफ्टी सिक्स बाई टेन, हाँ फिफ्टी सिक्स बाई हंड्रेड, नीचे आएगा fifty six by hundred plus twenty seven by hundred, ठीक है, इधर आ जाएगा फिफ्टी सिक्स बाई हंड्रेड और नीचे क्या आ जाएगा fifty six plus twenty seven ninety, hundred and three by hundred, hundred hundred cut गया, कितना आ गया fifty six by hundred and three.
कुछ गलत कर तो नहीं, एक सेकेंड, 56 प्लस 27 कितना होता है? 103 होता है ना? नहीं नहीं नहीं, 83 होता है। अरे क्या कर रहे हैं यार, 83, सॉरी 83, 83, 83, 103 लिख दिए, 83, ठीक है। अरे तुमको ये पहचानना कैसे है ना, तो वो टेक्निक सिखा रहे, देखो पहचानते कैसे, ठीक है। रेडी, वापस देखो, हम लोग तब से क्या कर रहे थे, झोला था, झोला चुन रहे थे, झोला चुनने का बाद बॉल उठा रहे थे, यही कर रहे थे तो, ठीक है। अब कभी-कभी झोला डायरेक्ट उठा सकते हैं, कभी झोला डाइस पे डिपेंड करता है, मतलब डाइस में जो आएगा तब झोला उठाएँगे। दो कैटेगरी का क्वेश्चन देखे, ठीक है। बेस थ्योरम को कैसे पहचानते हैं समझो, बेस थ्योरम को कैसे पहचानते हैं तुमको समझना होगा, ठीक है। समझे कि नहीं? कैसे समझेंगे अब हम तुमको समझा रहे हैं। क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन क्या हम पढ़ रहे हैं, प्लान एक्स प्लान वाई में बोला तीस परसेंट, सत्तर परसेंट, तीस परसेंट, फिर बोला इसमें अस्सी परसेंट स्टैंडर्ड है, इसमें नब्बे परसेंट स्टैंडर्ड है। अब वो बोल रहा है कि हम एक कार चूज किए और वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का निकला। क्या हम एक कार चूज किए वो स्टैंडर्ड क्वालिटी का निकला, क्या probability है कि वो एक्स झोला एक्स फैक्ट्री से आया है। हम लोग इतना देर से क्वेश्चन क्या कर रहे थे कि दो झोला में से, देखो हम तुमको समझा रहे कैसे समझ आएगा, कैसे, हाउ विल यू अंडरस्टैंड कि बेस थ्योरम है कि total probability है। देखो हम समझा रहे total probability है कि बेस थ्योरम है, कैसे समझेंगे? देखो बेस थ्योरम में ना, जैसे एक्स कंपनी है, वाई कंपनी है, यहाँ पे मानो दो रेड है, तीन ब्लैक है, ठीक है, यहाँ पे पाँच ब्लैक है, दो रेड है, जो भी, ठीक है, समझना। बेस total probability में सिर्फ पूछता कि क्या probability है कि हम रेड बॉल उठाए, क्या बोले, क्या probability है कि हम क्या उठाए, रेड बॉल। हमको ये नहीं बोला कि रेड बॉल एक्स झोला से, हमको सिर्फ क्या बोला, रेड बॉल उठाए। बेस थ्योरम क्या बोलता हमको, क्या बोलता, रेड बॉल उठाने का क्या probability है, बस इतना तक आके रुक जाता। बेस थ्योरम में का क्वेश्चन कैसे आएगा, देखो दो रेड है, तीन ब्लैक है, पाँच ब्लैक है, दो रेड है, ठीक है। हमको बेस थ्योरम में क्या बोलता, बोलता कि रेड बॉल उठाओ, बट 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 एक क्वेश्चन और लिख देता, बोलता कि वो एक्स झोला से होना चाहिए। वो कौन सा झोला से होना चाहिए, एक्स झोला से। अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया तो वो तुमको क्या समझ आएगा, वो क्या है, बेस थ्योरम। क्या है, बेस थ्योरम। तो समझ रहे हैं हम क्या बोल रहे हैं। और अगर सिर्फ बोल देता probability निकालो रेड बॉल, मतलब अंदर का चीज का probability पूछ लेता, तब वो क्या है, total probability. क्या है, total probability. भाई समझ आ रहा है क्या? हाँ हेलो, नहीं समझ आया? क्या मजाक कर रहा है? देख हम समझा रहे हैं आप, हम सम, सम्स कराएंगे समझ आ जाएगा। हम एक बार वापस समझाने का ट्राई करें, ठीक है? एक बार इसको समझ लो, नहीं तो कंफ्यूजन हो जाएगा। total probability का क्वेश्चन कैसे आता है, ठीक है? बोल देगा एक झोला है, दो रेड तीन ब्लैक, एक वाई झोला है, पांच ब्लैक दो रेड, ठीक है? यहां तक आया, ठीक। वो बोला probability कि हम रेड बॉल मिले, हम झोला से बॉल निकाले और हमको रेड बॉल निकले। हम बोल दे रहे इवेंट है रेड बॉल पिक किए, रेड बॉल पिक किए झोला से, बैग से, बस ये लिखा रहेगा। तुम समझ रहे हैं? ये नहीं बोला कौन सा बैग से, सिर्फ क्या बोला बैग से, समझो, सिर्फ बोला बैग से। ये एंडिंग है क्वेश्चन का, इसमें चलते हैं। बोला दो झोला है, ठीक है भाई समझ गए, दो रेड तीन ब्लैक पांच ब्लैक दो रेड, ये भी समझ गए। क्वेश्चन क्या बोला, क्वेश्चन वो बोला रेड बॉल पिक करने का probability, बट वो एक्स झोला से होना चाहिए। किससे होना चाहिए? एक्स झोला से। या ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता था red ball, red ball pick किए बट वो वाई झोला से है। क्या है? वाई झोला से है। तो तुम बताओ इसको बेस थ्योरम में कैसे लिखेंगे, देखना इसको बेस थ्योरम में कैसे लिखेंगे, देखना कैसे लिखेंगे पता है? probability ऑफ, मान लो इवेंट वन है, हम बैग वन उठाए, अरे भाई मेरा रुक जाओ एक सेकंड, हेलो, हाँ, अगर बेस थ्योरम में लिखेंगे, मान लो इवेंट वन है कि हम बैग वन से बॉल उठाए, इवेंट टू है कि हम बैग टू से बॉल उठाए, ठीक है, समझ आ रहा है, और इवेंट है कि हम बॉल पिक किए, हम बॉल पिक किए वो है रेड बॉल, वो क्या है? रेड बॉल। तो कैसे होगा देखो, ठीक है, रेड बॉल बट कौन सा झोला से? एक्स झोला से। क्या बोले? कौन सा झोला से? एक्स झोला से। इवेंट वन है जब हम बैग वन माना कि एक्स झोला चूज किए, और इवेंट टू है बैग टू मतलब कि हम वाई झोला चूज किए, ठीक है। इसे कंफ्यूज मत हो जाना, एक काम करें बैग वन बैग टू हटा ही दे रहे, कंफ्यूज हो जाएगा, हटा दे रहे, ठीक है। ई वन क्या है बोलो? ई वन है कि हम बैग एक्स चूज किए, इवेंट टू है कि हम बैग वाई चूज किए, ठीक है। और इवेंट क्या है, हम रेड बॉल चूज किए बट वो कौन सा झोला से है? वो एक्स झोला से है। तो कैसे होगा देखो, कैसे लिखेंगे, ऊपर में probability of E by E one into probability of into probability of क्या होगा, इवेंट वन डिवाइड बाई, इसको आगे लिख दो, तुमको याद रखना है ना, तो तुम इसको आगे लिख दो, probability ऑफ इवेंट वन, ठीक है, डिवाइड में क्या चला जाएगा, probability of event one into probability of E by event one, ठीक है, plus probability of event two into probability of E divide by event two. और यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे बोलो इवेंट वन बाई ई, उल्टा, यहाँ पे क्या आएगा, उल्टा आएगा, ठीक है। बट अगर इधर लिखते, इधर क्या बोला, सिर्फ रेड बॉल पिक करना है, ये नहीं बोला कौन सा बैग से, तो क्या होता probability ऑफ ई क्या होता बोलो, probability of E event one into probability of E by event one plus probability of event two into probability of E bar event two. और ई इवेंट क्या है, रेड बॉल पिक किए बैक से, रेड बॉल पिक किए। समझ आया यहाँ तक? हाँ चलो आगे सम्स करते हैं तब और समझ आएगा। एक सेकंड, चलो ठीक है, दूसरा क्वेश्चन करते हैं एक ठो। ऐसा करते हैं ना, झोला वाला हो, झोला वाला से पता नहीं समझ आ जाता है, अच्छा लगता है। झोला वाला दिख नहीं रहा एक तो अभी, झोला वाला थोड़ा पीछे जाना होगा मतलब। हाँ झोला वाला ही है क्या ये, झोला वाला ही लग रहा है। हाँ हेलो हेलो, मिल गया क्वेश्चन, मिल गया हमको, हम कर रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन मिल गया हमको। थोड़ा टफ है, थोड़ा टफ है बट ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, समझते हैं, समझ आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। बोल रहा है पहला क्वेश्चन क्या है, देखो क्वेश्चन लिख रहा है, हाँ क्वेश्चन बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है एक बैग है थ्री ग्रीन बॉल्स और सेवन वाइट बॉल्स, ठीक है, एक बैग है थ्री ग्रीन बॉल्स और सेवन वाइट बॉल्स, ठीक है, two balls are drawn one by one at random without replacement, ठीक है, if second ball is green, ठीक है, देखो क्या बोल रहे हैं हम, समझ समझा रहे हैं हम, यही बैग से पहले एक बॉल पिक किए, हम एक बॉल पहले पिक किए, ठीक है, हेलो हेलो, और एक बॉल पिक करके हम अपने पास रख लिए, हम अपने पास रख लिए, ठीक है। उसके बाद हम वापस एक बॉल पिक किए, हम वापस एक बॉल पिक किए, क्या probability है कि ये बॉल ग्रीन होगा? क्या probability है कि ये बॉल ग्रीन होगा? हम क्वेश्चन पढ़ दे रहे, a bag contains three green balls and seven white balls, two balls are drawn at one by one at random without replacement. ये क्वेश्चन का कीवर्ड क्या है? विदाउट, विदाउट रिप्लेसमेंट। एक के बाद एक बॉल उठाया गया, one by one, one by one ball उठाया गया विदाउट रिप्लेसमेंट। और विदाउट रिप्लेसमेंट मतलब क्या होता है कि अगर तुम बैग है, दस बॉल था, इस बैग से एक बॉल उठा लिया तो बैग में कितना बचा? नौ बॉल। तो तुम जब दूसरा बॉल उठाएगा वो तुम नौ बॉल में से उठाएगा, उठाने के बाद बैग में बच जाएगा आठ बॉल। समझा? इसको बोलते हैं विदाउट रिप्लेसमेंट। उठा लिया तो अपने पास रख लिया। समझ आया? ठीक है, अब इसको करते हैं, समझते हैं। देखो सबसे पहले क्या क्या होगा समझते हैं। इवेंट वन होगा कि हम बॉल उठाए, जो पहला बॉल, फर्स्ट बॉल उठाए, फर्स्ट बॉल उठाए वो ग्रीन है, ठीक है। और इवेंट टू क्या हो सकता था, हम फर्स्ट बॉल जो उठाए वो क्या निकल गया, वो रेड, वाइट निकल गया, रेड बोल रहे हैं, वो वाइट निकल गया, ठीक है। और ई इवेंट, ई, ई इवेंट क्या होगा कि जो हम बॉल उठाए वो क्या निकले, ग्रीन, बट कौन सा बॉल, सेकंड बॉल। हमको क्या बोला था, सेकंड, जो सेकंड बॉल है उसका बात कर रहा है। तो ई इवेंट क्या होगा कि सेकंड बॉल, सेकंड बॉल ग्रीन है, सेकंड बॉल ग्रीन है, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अब समझते हैं। सबसे पहले निकालते हैं probability of E one. Probability of E one मतलब क्या हुआ कि फर्स्ट बॉल ग्रीन है, तो देखते हैं बैग में कितना बॉल है, तीन ग्रीन सात वाइट, तीन ग्रीन सात वाइट। और एक बॉल उठाने का तरीका, क्योंकि हम पहला इवेंट क्या है कि हम एक बॉल उठाए, तो दस में से एक ग्रीन उठाने का तरीका क्या होगा भैया, वन बाई टेन, ठीक है।
हरा खरगोश कहाँ?
तीन ग्रीन है और सात वाइट है, तीन ग्रीन है सात वाइट है, एक ग्रीन बॉल उठाने का तरीका वन बाई टेन, कोई दिक्कत नहीं। जैसे ही इवेंट वन हुआ, अब देखो probability ऑफ इवेंट टू क्या हो जाएगा, मानो अभी भी क्या है, तीन ग्रीन है और सात वाइट है, तो क्या हो जाएगा बोलो, seven by ten, seven by ten. इधर तक कोई दिक्कत है, इधर तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं ना। हम इसको थोड़ा ड्रॉ करते हैं, यहाँ पे गए, यहाँ पे गए, ठीक है। पहला बॉल उठाए जो कि ग्रीन था, पहला बॉल उठाए जो कि वाइट था, इसका probability निकला वन बाई टेन। एक सेकेंड, वन बाई टेन कहाँ से आ गया? ग्रीन बॉल तीन है ना, नशा हो गया, तीन बाई टेन होगा, सॉरी तीन बाई टेन होगा। अरे तुम लोग बोल का ही नहीं रहे भाई कुछ। और यहाँ पे सेवन बाई टेन होगा, ठीक है। अब ग्रीन बॉल से हम फिर से बॉल उठाए, फिर से हम बॉल उठाएँगे और यहाँ से भी हम फिर से बॉल उठाएँगे, ठीक है। तो और हम कौन सा इवेंट होगा कि अब सेकंड बॉल भी क्या आ जाए, सेकंड बॉल भी ग्रीन आ जाए, ये हो सकता है। यहाँ भी क्या होगा कि सेकंड बॉल भी ग्रीन आ जाए, क्योंकि मेरा इवेंट ही ये है कि सेकंड बॉल ग्रीन आए। तो अब सोचो, जब बैग में देखो अगर ये वाला चीज हो गया तो पहले बैग में कितना बॉल था, पहला बैग में कितना बॉल था, तीन ग्रीन सात वाइट। पहला बैग बोल रहे हैं तीन ग्रीन सात वाइट। तो जब हम इस पाथ को फॉलो करेंगे तो अब बैग में कितना बच जाएगा, दो ग्रीन सात वाइट। कितना बच जाएगा, दो ग्रीन सात वाइट। और अगर हम इस पाथ को फॉलो करेंगे तो मेरे पास क्या बच जाएगा, तीन ग्रीन छह वाइट। अब तुम बोलेगा कैसे, अरे भाई इस पाथ को फॉलो किए तो हम पहला बॉल क्या उठाए, वाइट उठाए, और इस पाथ को फॉलो किए तो पहला बॉल क्या उठाए, ग्रीन उठाए। तो एक ग्रीन उठा लिए तो कितना ग्रीन बचा, दो। यहाँ पे एक वाइट उठा लिए तो कितना वाइट बचा, छः। अब यहाँ से आगे बढ़े, फिर हम एक बॉल उठाएँगे, फिर हम एक ठो बॉल उठाएँगे, यहाँ पे भी हम फिर एक ठो ही बॉल उठाएँगे। ये सेकंड बॉल मतलब क्या हुआ, दूसरी बार, सेकंड बॉल मतलब दूसरी बार का बात हो रहा है, दो बॉल का बात नहीं हो रहा है, दूसरी बार का बात हो रहा है, ठीक है। हाँ, तो सेकंड बॉल उठाए वो भी ग्रीन, क्या हो जाएगा बोलो, वन बाई नाइन, क्योंकि ठीक है वन बाई नाइन नहीं, सॉरी टू बाई नाइन, दो ग्रीन है ना, फेवरेबल बाई, तो इसको लिखेंगे कैसे, probability बोलो कैसे लिखेंगे, सेकंड बॉल ग्रीन आया जब इवेंट वन हो चुका है।
पापा
इसका मतलब क्या हम लिख दे रहे हैं, इसका मतलब है कि सेकंड बॉल, सेकंड बॉल ग्रीन आया जब पहला बॉल भी क्या था, पहला बॉल भी ग्रीन
ऊपर ही जाके आराम से सोइए। ऊपर आ रहा आवाज आ रहा है। ऊपर पानी ले पानी नहीं।
बेड नहीं बेड में ना पाँच का बोतल है फिनाइल है।
था। अब इसको देखते हैं कितना है, तीन ग्रीन छह वाइट, तो इसका probability कितना हो जाएगा, थ्री बाई नाइन। इसको लिखेंगे ई बाई ई टू, इसको हिंदी में कन्वर्ट करते हैं, second ball, second ball green आया, सेकंड बॉल ग्रीन आया जब पहला बॉल, पहला बॉल वाइट था। पहला बॉल क्या था, हाँ बोलो, हाँ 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 ये ये वाला बोल रहा है, ये ये बोल रहा है सी कहाँ पे, हाँ नहीं सी ये वाला एनसीआर ये, अरे मेरा बाप देखो इसी में हम लगा सकते हैं एनसीआर। जब हमको बोला होता कि देखो जब एक टाइम पे जब तुम दो या तीन चीज उठाता है या दस चीज उठाता है तब एनसीआर लगता है। तुमको क्या यहाँ बोला है कि देखो यहाँ पे तुमको दो बॉल ही उठाने बोला है, पहले क्वेश्चन समझ लो, तुमको उठाने बोला है दो बॉल, बट एक एक करके, क्या करके, एक एक करके ना बॉस। तो जैसे मानो एक दो तीन चार पांच है, पहले एक क्या हो जाएगा, एक बॉल उठाने का तरीका वन बाई फाइव, फिर तुम एक बॉल उठाएगा तो चार बॉल बच गया, चार बॉल बच गया, फिर कितना तरीका हो जाएगा वन बाई फोर। समझा भाई, लॉजिक सब है, समझा। इसमें तुम एक एक करके उठा रहा है, इसमें एनसीआर नहीं लगा सकता, समझ रहे कि नहीं, समझ रहे ना। हाँ यहां तक आ गया। हम लोग ये पूरा ट्री अपना बना चुके हैं। अब हमको सिर्फ क्या करना है, सम्स खत्म कर देना है। मेरा को क्या बोला कि जो दूसरा बॉल आया, दूसरा बॉल आया वो क्या आया, ग्रीन आया। एक सेकेंड क्वेश्चन पढ़ते थे। If the second ball is green what is the probability. हाँ हमको क्वेश्चन क्या बोला है कि दूसरा बॉल ग्रीन आया जब पहला बॉल, पहला बॉल क्या था, व्हाइट था। क्या था, व्हाइट था। तो चलो भैया कर लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है, पहले हम लोग रटा हुआ है तो पहले वही कर लेते हैं। इधर क्या होगा, event one into probability of, बोलो एक्चुअल में यहाँ पे ऐसे नहीं कर सकते क्योंकि हमको जानना होगा कि डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर में तो कर ही सकते हैं। क्या होगा, E one into E by E one रटा हुआ है, plus probability of E two into बोलो ई बाई ई टू, यहां तक आ गया ना। अब दिक्कत है यहां पे क्या लिखे और यहां पे क्या लिखे, तो तुमको क्वेश्चन देखना होगा बॉस। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है कि सेकंड बॉल ग्रीन आया। क्या, सेकंड बॉल ग्रीन आया जब पहला बॉल व्हाइट था। तो ऊपर चलते हैं भैया और यहाँ पे ट्राई करते हैं समझने का, ये कौन सा एरिया है। सेकंड बॉल ग्रीन आया जब पहला बॉल ग्रीन था, तो ये वाला चूज करेंगे नहीं, ये चूज करेंगे। कौन सा, ये वाला। क्या है, सेकंड बॉल ग्रीन आया जब पहला बॉल क्या था, व्हाइट था। तो चलो यहां आ जाओ, यहां आ जाओ, उल्टा लिखो, क्या लिखो, ई टू बाई ई, क्या लिखो, E two divide by E, divide नहीं है बार है, इसको बार बोलते हैं, ठीक है, इसको बार। और यहाँ पे क्या लिख देंगे, वही जो यहाँ पे रहता है वो यहाँ पे, मतलब ये छाप जाएगा, ये ऊपर छप जाएगा, E two into probability of E bar E two.
कि गलत कर दिए यार, गलत क्या किए, सही किए ना? एक बार चेक कर लेते हैं ये लोग क्या किया है। ये लोग किया है probability of drawing second green when one ball has been already drawn। भाई हम लोग कौन सा कर दिए यार? If second ball is green, what is the probability that the first ball is drawn also green? First ball, एक सेकेंड, फर्स्ट बॉल, अबे अरे यार कौन क्या नशा में कर देते हैं यार। अरे हम लोग सुनो सुनो, गलत नहीं है ये, सही है, ठीक है ये सही है। अब बट क्वेश्चन क्या बोला गया वो हम <laughs> क्वेश्चन कुछ और था, क्वेश्चन ये है, अरे ये सही है जो ये हम लिखे ना, अरे जो हम लिखे ना ये सही है, गलत नहीं है। एक और जो मेन क्वेश्चन है वो यहाँ पे है। क्वेश्चन क्या है हम बता रहे हैं। क्वेश्चन में बोला गया है कि सेकंड बॉल, सेकंड बॉल ग्रीन है और पहला बॉल भी क्या है, पहला बॉल भी ग्रीन है, पहला बॉल भी क्या था, ग्रीन था, समझा। चलो ऊपर आ जाओ वापस। तो हम लोग अब कौन सा सेलेक्ट कर लेंगे, इसको रिजेक्ट कर देंगे और इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो बस हम लोग को लिखना आता ही है, क्या होगा यहाँ पे, यहाँ तो रट ही गया होगा E one by probability of E by E one plus probability of E two into probability of E by E two. Numerator में क्या जगह, probability ऑफ ई वन, क्योंकि इवेंट वन आ गया ना, ई बाई ई वन, इसको छाप दिए ऊपर, और यहाँ पे क्या जगह रिवर्स करके लिख देंगे, क्या करेंगे रिवर्स, तो ई वन बाई ई। समझा भैया? तुमको अगर ये निकालने बोलता तो ये कर देता, तुमको ये निकालने बोलता तो तुम ये कर देता, तुमको ये निकालने बोलता तो तुम ये कर देता। अब तुमको कुछ करना नहीं है, तुमको उठा के वैल्यू को पुट कर देना है। देखो अच्छा से हम सिखा दिए हैं, ठीक है, हम एकदम मस्त सिखा दिए, अब तुम लोग आराम से कर सकते हैं। और एक दो ठो क्वेश्चन, और एक दो ठो क्वेश्चन कर लेते हैं कि जो एनसीआर वाला बोल रहा था ना, एक ठो वो भी कर लेते हैं और फिर चलते बनेंगे। एक एक्सरसाइज बच जाएगा वो हम कल करवा दें, ठीक है। एक तो टफ क्वेश्चन खोज लेते हैं एक बार, रुक जाओ पहले। आप देखो तुम लोग का काम है सारा एग्जाम्पल कर लेने का, क्वेश्चन नहीं मिल रहा यार। हाँ एनसीआर वाला क्वेश्चन मिल गया, बॉल वाला ही है। हाँ भाई तो बहुत ज़बरदस्त है, बहुत ज़्यादा ही डेंजरस क्वेश्चन है, ठीक है करेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन से अपन लोग नहीं डरते, अपन लोग को आता है, ठीक है। रुको हम एक बार साइड हो जाए, ठीक है, तो उधर बैठा उधर ही बैठा, हम कर दे रहे फिर हम। देखो क्वेश्चन देखो, हम टेबल बना रहे हैं,
तो नहीं टोकन तो
रेडी। टेबल कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, हाँ क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, हम इधर बना दे रहे हैं तुम लोग का लिए, ठीक है। एक दो तीन, ये है ब्लैक बॉल, वाइट, रेड और ये है ब्लू, ठीक है। चार झोला है, एक दो तीन चार, चौथा चार ठो झोला है, ठीक है। फोर ऐसे लिखते हैं। अब क्या क्या है देख लेते हैं। Three two one four, four two two three, five two three one, six two one five. ये हमको चार झोला है, चार का अलग अलग क्वांटिटी दे दिया। क्वेश्चन पढ़ रहे समझो एकदम आराम से। बोल रहा है box is selected at random, a ball is drawn, ठीक है। If the colour of the black, if the colour of the ball is black, सुनो एकदम ध्यान से, बेस थ्योरम पहचानने का तरीका। बोल रहा है जो बॉल उठाए, बॉल सबसे पहले ड्रॉ किए, ठीक है भाई समझ गए। बोल रहा है बॉल का कलर है, बॉल का कलर है ब्लैक, ये भी समझ गए। अगर यहाँ तक क्वेश्चन रुक जाता तो ये कौन सा थ्योरम होता? total probability. Probability कि बॉल उठाए और बॉल कौन सा कलर का है? ब्लैक कलर। तो कैसे करता? वही ब्रांच बना बना के करता। बट क्वेश्चन यहाँ तक नहीं है, आगे भी है। वो क्या बोला? उठाए ब्लैक हुआ बट बॉक्स थ्री से था। यही पहचानने का टेक्निक है। कौन सा बॉक्स से था? तो ये कैसा क्वेश्चन हो गया? बेस थ्योरम बन गया। क्या बन गया? बेस थ्योरम। अगर यहां तक रहता, यहां तक, तो कौन सा क्वेश्चन रहता? Total probability. बट आगे बढ़ गया तो क्या हो गया? बेस थ्योरम। कोई दिक्कत यहां तक? यहां तक कोई दिक्कत है क्या? नहीं है ना। तो चलो अब आगे बढ़ जाते हैं। सबसे पहले झोला उठाएंगे, तो झोला उठाने का टेक्निक तुमको पता ही है, झोला बोलो बैग बोलो। तो probability ऑफ इवेंट वन, पहले यहाँ लिखते रहे। इवेंट वन मतलब क्या हुआ? बॉक्स वन को उठाए। इवेंट टू मतलब बॉक्स टू को उठाए। इवेंट थ्री मतलब बॉक्स थ्री को उठाए। इवेंट फोर मतलब बॉक्स फोर को उठाए। तो जल्दी जल्दी लिख लेते हैं। Probability of E one, probability of E two, probability of E three और probability of E four. Probability of E one क्या हो जाएगा? देखो एक थोड़ा लॉजिक लगाओ, चार बक्सा में से एक बक्सा उठाने का तरीका क्या होगा? वन बाई फोर। यहाँ भी क्या होगा? वन बाई फोर। यहाँ भी क्या होगा? वन बाई फोर। यहाँ भी क्या होगा? वन बाई फोर। इसमें कोई दिक्कत है? इसमें किसको दिक्कत है? चार बक्सा है, चार में से देखो चार बक्सा में से एक बक्सा उठाने का तरीका क्या होगा? One by four, one by four, सबका वन बाई फोर हो जाएगा ना।
नहीं समझ आ रहा है। जैसे हम बोले हमको probability जो हम बॉक्स उठाए वो बॉक्स वन है, क्या होगा? One divided by total box, total box कितना है? फोर। बॉक्स उठाए, बॉक्स क्या निकला? बॉक्स टू, क्या होगा? One by four, one by four, one by four. जैसे टेल हेड का होता है ना, probability टेल आने का चांस क्या होता है? हाफ। probability हेड आने का चांस कितना होता है? हाफ। वही वाला हिसाब है, ठीक है, समझ गया यहाँ तक? आगे बढ़ो। अब मेरा, हम लोग का मेन इवेंट क्या है? मेन इवेंट हम लोग लिखे ही नहीं। हम लोग का मेन इवेंट है कि जो हम बॉल उठाए, जो हम बॉल उठाए वो क्या था? ब्लैक कलर का था। क्या था? ब्लैक कलर का था, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये तो एकदम सिंपल क्वेश्चन है, ये एनसीआर वाला नहीं है, हम गलत या यार स्कैम हो गया, ठीक है, ये वाला कर लेते हैं, अच्छा क्वेश्चन लगा तो करवा दिए, फिर एक एनसीआर वाला कर लेंगे। देखो तो हम लोग एक एक करके सॉल्व करते हैं। चलो सबसे पहले यहाँ गए, यहाँ गए, यहाँ गए और यहाँ गए, ठीक है। One by four, one by four, one by four, one by four, समझ आया यहाँ तक? ठीक है। अब हम यहाँ से क्या जाएंगे, एक ब्लैक बॉल उठाएंगे, एक ब्लैक बॉल उठाएंगे, एक ब्लैक बॉल उठाएंगे और फिर एक से हम एक बार सारा बैग का क्वांटिटी हमको देखना पड़ेगा। यहाँ पे ऊपर आ जाओ, देखो, ठीक है, इसका पास तीन ब्लैक है। हाँ हाँ बोलो, रो कॉलम, ये रो होता है और ये कॉलम होता है। हाँ देखो यहाँ पे तीन ब्लैक है और टोटल बॉल कितना है, एक तीन दो पाँच, पाँच एक छः, छः चार दस। हम यहाँ पे टोटल लिख दे रहे हैं, इधर टोटल टेन बॉल्स है, ठीक है। यहाँ पे चार दो छः, छः दो आठ, इधर ग्यारह बॉल्स है, सात तीन दस ग्यारह, इधर भी ग्यारह, छः दो आठ, आठ एक नौ, नौ पाँच चौदह, यहाँ चौदह बॉल्स है, ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ तक? ठीक है। तो बोलो दस में से तीन ब्लैक बॉल उठाने का तरीका कितना होगा, थ्री बाई टेन। फिर यहाँ पे चार, ये गलत कर दिए ना हम लोग, अरे ऐसे देखेंगे ना, तत तेरा काटो इसको, sorry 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 sorry, ऐसे देखेंगे ना। हाँ टोटल बॉल कितने है बैग वन में, चार तीन सात, सात पाँच बारह, बारह छः, बारह छः अठारह, अठारह बॉल है। और यहाँ पे दो दो चार, चार दो, ये बैग हाँ आठ बॉल, और इधर है दो तीन तीन छः एक सात, इधर है सात एक आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह बॉल, ठीक है। तो यहाँ देखो बॉक्स वन का तीन ब्लैक बॉल है, यहाँ पे दो है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे चार है। इसको देखो, इसका क्या हो जाएगा तीन बाई अठारह, इसका क्या हो जाएगा दो बाई आठ, समझ गया ना।
कितना हो जाएगा, तीन बाई अठारह, दो बाई आठ, ऊपर चलो यहाँ हो जाएगा वन बाई सेवन और four by thirteen, one by seven, four by thirteen. और ये क्या है, अच्छे से तुमको लिखना आता है, probability ई का होना जब बैग वन चूज किए हो, मतलब ब्लैक बॉल का उठाना जब बैग वन चूज किए, ठीक है। ये क्या हो गया, probability ई का होना जब बैग टू चूज किए। भाई इसमें पता है कुछ नहीं है, सिर्फ लिखने का टेक्निक है, तुम लोग समझ गया होगा जो हम समझाना चाह रहे हैं। कुछ भी नहीं है चैप्टर में भाई, माँ कसम कुछ नहीं है। यहाँ तक हुआ, चार्ट बन गया। हाँ, अब हम लोग को बोला क्या, अगर total probability बोलता तब तो सम्स खत्म हो जाता। total probability बोलता, चलो कर देते हैं, probability ऑफ ई क्या होता बताओ सागर, अगर total probability बोलता तो क्या होता? ई probability कि जो बॉल उठाए वो ब्लैक है, जो बॉल उठाए वो ब्लैक है, बोलो क्या होता है, अरे जल्दी बोलो। total probability अगर करते तो क्या होता, बोलो भाई जल्दी, क्या कर रहा है। E, E one, E one, E by E one plus probability of E two, probability of E two, E by E two. समझ गया होगा, डॉट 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 कर दे रहे, समझ गया होगा, ठीक है। ये होता है total probability, बट हमको ये बोला ही नहीं है। हमको क्या बोला है कि बॉल उठाए, बॉल उठाए, क्या बोला, बॉल उठाए बट बॉक्स क्या था, थ्री था। जैसे ही ऐसा क्वेश्चन आता है तो दिमाग में क्या आएगा, बेस थ्योरम, बेस थ्योरम। अगर सिर्फ बोलता बॉल उठाए, बात खत्म, कुछ सोचना नहीं है, बट बोला बॉल उठाए बट बॉक्स भी, बॉक्स भी मेंशन कर दिया, हाँ भाई ठीक है समझे। तो बॉक्स थ्री बोला ना, तो यहाँ पे क्या आएगा, probability ऑफ उल्टा, उल्टा क्या, E three by E, E three by E, ऊपर क्या आएगा, probability of E three into probability of E by E three, divide करेंगे probability ऑफ बोलो E one into probability of E by E one plus probability of E two into probability of E by E two plus probability of, भाई क्या कर रहे हैं, E three into probability of E by E three, ओह भाई हम मर जाएंगे यार, probability of E four into probability of E by E four, खत्म, ठीक है। डिवाइड में इतना बड़ा आएगा, डिवाइड में ये पूरा फोटो आएगा, ठीक है, और न्यूमरेटर में ये आएगा। और यहाँ पे क्या करते हैं पता है, घुमा के, घुमा के लिखते हैं, क्या लिखते हैं, घुमा के।
अब वैल्यू, अब हमको मत बोलना वैल्यू डालिए, वैल्यू कुछ चुपचाप डाल लेना, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एक चीज़ सब लिखना भूल गए हैं ना, ये ई फोर होगा ना, क्या कर दिए, यहाँ ई फोर होगा, सॉरी यहाँ पे ई फोर होगा, ठीक है, खत्म, ठीक है। अब एक एनसीआर वाला भी बता दे रहे हैं, वो नहीं बताया, लास्ट एक तो बता देते हैं फिर चलते हैं भाई, मेरा भी गला थक गया है। एनसीआर, एनसीआर बताते हैं, बाइनोमियल एक्सपेरिमेंट बच जाएगा, बस वो करा देंगे ना, खत्म। एनसीआर वाला खोजते हैं, हाँ चलो अगला ही क्वेश्चन एनसीआर वाला है। हाँ हम गलती से ना इस साइड वाला देख लिए थे, इसीलिए एग्जाम्पल नंबर 21 देखो, एग्जाम्पल नंबर 21, ठीक है, फिर से बनाते हैं, एक दो तीन, बॉक्स वन, बॉक्स टू, बॉक्स थ्री, ठीक है, यहाँ तक आया, ठीक है, यहाँ तक। यह है ब्लैक बॉल, ब्लैक, यह है वाइट और यह है रेड। बॉल का क्वांटिटी है वन टू फोर, यहाँ पे है टू फोर फाइव, <clears throat> यहाँ पे है थ्री वन थ्री। टोटल बॉल लिख देते इधर सिक्स, इधर टोटल बॉल है सेवन, इधर टोटल बॉल है ट्वेल्व। अब हम लोग क्वेश्चन पढ़ते हैं। A bag is selected at random and then two balls are drawn, two balls are drawn. चद्दर इधर कर, चद्दर इधर कर, सो सो हम उधर जा रहे हैं। टू बॉल इज ड्रॉन, एक सेकंड बता रहे, ठीक है, कहाँ चला गया। टू बॉल्स इज ड्रॉन, आगे क्या बोला है, हाँ बोल रहा है two balls is drawn, they happen to be black and red, ठीक है, बाप रे और डेंजरस। बोल रहा है एक बॉल ब्लैक होगा उसमें और एक बॉल रेड होगा, और व्हाट इज द probability. देखो अगर यहाँ तक बोलता, यहाँ तक बोलता तो क्वेश्चन क्या हो जाता, total probability, ठीक है, बट वो ये नहीं बोला है, वो क्या बोला है, वो बोला है कि बैग वन से होना चाहिए। कौन सा बैग से होना चाहिए, वन। तो अब क्या हो गया, बेस थ्योरम। अरे बेस थ्योरम ऐसे ही पहचानते हैं और कोई तरीका नहीं है, समझ रहा है। अगर एंड में ये भी मेंशन कर दे कि इसी से होना चाहिए, इसी से, यही केस होना चाहिए, अगर सिर्फ बोल दिया probability तब हैगा total probability, बट अगर बोल दिया कि इसी से होना चाहिए तब आएगा बेस थ्योरम, बात खत्म। तो हम लोग दोनों लिखेंगे, टोटल भी लिखेंगे और वो भी लिखेंगे कि सीख जाए। चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले झोला चुनना है, झोला चुनना ही होगा नहीं तो बात ही खत्म हो गया। तो इवेंट वन, इवेंट टू, इवेंट थ्री, ठीक है, bag one, bag two, bag three choose करेंगे, पता चल चुका होगा तुमको। तो एक बोलो, तीन बैग में से एक बैग उठाने का तरीका, one by three, one by three, one by three, खत्म, इजी। अब तो समझ गया होगा, समझ गया तो भाई हेलो, हाँ अब हम लोग क्या करेंगे, चलो यहाँ पर ड्राइंग बनाएंगे और क्या करेंगे, ड्राइंग ही तो बना रहे। यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए, one by three, one by three, one by three, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ जाएंगे, यहाँ से यहाँ जाएंगे, यहाँ से यहाँ जाएंगे, और हम लोग उठाएंगे क्या, एक रेड, क्या उठाने बोला है, एक ब्लू एक रेड, ठीक है, वेरी गुड, एक रेड एक ब्लू, एक रेड एक ब्लू, एक रेड एक ब्लू, समझा। एक बार में उठा रहे, कितना बार में उठा रहे, एक बार में, मुट्ठी डाले उठा लिए। और एक बार हम लिख देते हैं क्या क्या है यहाँ पे कि अच्छा से और समझ आ जाए। यहाँ पे लिख दे रहे, इसमें है एक दो तीन, one two three, very good, one two three, one black है, दो वाइट है, जा सलाम तब से ब्लू बोल रहे हैं, ब्लैक है, ठीक है, बी, बी मतलब ब्लैक, ब्लू कर रहे हैं, ब्लू बॉल ही नहीं है, दो वाइट है और तीन है रेड। इस झोला का देख लेते हैं, इस झोला में क्या क्या है। इस झोला में है दो ब्लैक, दो ब्लैक, चार वाइट है और एक रेड है, ठीक है। और इस झोला में भी देख लेते हैं, चार ब्लैक, पांच वाइट, तीन रेड। यहाँ तक समझ आ गया होगा, हम बुक से देख लिए, टेबल बुक में है ना, देख लिए, ठीक है। चलो अब उठाना चालू करते हैं, ठीक है। हम लोग एक बार में कितना बॉल उठा रहे हैं, दो बॉल। कितना बॉल, दो बॉल। हमको उठाना है तीन रेड में से एक रेड उठाने का तरीका क्या हुआ, थ्री सी वन। एक ब्लैक में से एक ब्लैक उठाने, हाँ एक ब्लैक में से एक ब्लैक उठाने का तरीका क्या हुआ, वन सी वन। और कोई बेवकूफ़ी होगा, ये एक्चुअल में क्या होता है, वन ही होता है। अबे एक बॉल ब्लैक है, उठाने का तरीका क्या होगा, वन ही होगा ना। डिवाइड बाई बोलो three plus two five, six C two, खत्म। यहां पे आते हैं, एक ही रेड बॉल है तो इसको वन ही लिख रहे हैं, वन सी वन लिख दे रहे, छोड़ो कंफ्यूज हो जाएगा फालतू का। और ब्लैक टू सी वन, समझ गया। देखो याद रखना, एन सी एन होता है ना, वो वन होता है, मतलब अगर कभी फाइव सी फाइव लिखा हुआ है, सॉरी गलत बोल दिए, फाइव एन सी एन हो जाता है, एन एन, तो वन सी वन मतलब क्या हुआ, एक बॉल है उसी को उठाना है। कितना तरीका होगा, एक। हिंदी में, अबे भाई मैथ मतलब हिंदी, चार दो छः एक सात, इधर कितना हो जाएगा सेवन सी टू। आगे आ, कितना रेड है, तीन red, three C one into blue कितना है, ब्लैक कितना है, एक चार है, और नीचे आएगा पाँच तीन आठ बारह, बारह सी टू। यहाँ तक कोई दिक्कत भैया? हम्म? ना, हाँ बोलो।
ये तुमको समझ नहीं आया? पिछला समझ आया था, पिछला वाला? अरे अरे भाई सुनो सुनो, हमको क्या बोल रहा है ना, हमको बोल रहा है बैग से बॉल निकाले, दो बॉल उठा रहे, एक बार में दो बॉल उठा रहे हैं, ठीक है, उसमें से एक रेड होना चाहिए और एक ब्लैक होना चाहिए, तो क्या लगेगा, कॉम्बिनेशन लगेगा ना। देखो यहाँ पे तीन रेड में से एक रेड उठाने का तरीका क्या होगा, थ्री सी वन, और एक ब्लैक में से एक ब्लैक उठाने का तरीका क्या होगा, वन सी वन। हेलो, और टोटल कितना बॉल है, three plus two five, five plus one six, total क्या हो जाएगा, सिक्स सी टू, डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, सिक्स सी टू। आ गया समझ में? हाँ वही बोले भाई, डरा दी। यहाँ पे भी वही किया है, देखो वन, एक रेड में से एक रेड उठाने का तरीका, दो ब्लैक में से एक ब्लैक उठाने का तरीका, डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, सेवन सी टू। यहाँ भी वही हुआ, ठीक है, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम। और ये क्या है हमको तुम बताओ, तुम ही बताओ, चलो तुम डाउट पूछिए ना, तुम बताओ ये क्या है, ये जो हम लोग निकाले ये क्या है, बोलो। गलत ना, गलत, बहुत बढ़िया बात। E slash E one ma'am, E slash E one, इतना देर से कर रहे हैं, ई भी गलत बोली, ये बोलो ई टू। अरे हिंदी में कन्वर्ट करो ना, इसका मतलब क्या हुआ, जो बॉल उठाए, मतलब बॉल नहीं उठाए, हम बॉल उठाए एक रेड एक ब्लैक, वो कौन सा झोला से निकला, झोला नंबर वन से निकला। हिंदी में कन्वर्ट करो समझ आ जाएगा। यहाँ पे क्या होगा, P of E by E three. अब अगर total probability बोलता तो तुमको पता है क्या होता, ठीक है, लिख देते हैं probability ऑफ ई, मतलब सिर्फ एक रेड और एक ब्लैक बॉल उठाते झोला में से, तो डायरेक्ट आंसर क्या होता, probability of E one into probability of E by E one plus probability of E two into probability of E by E two, इसको क्या हो गया भाई, E by E two plus probability of E three into probability of E by E three. यहाँ तक कोई दिक्कत है? हम्म, बट हमको क्या ये निकालने बोला है? नहीं, हमको ये निकालने नहीं बोला है, हमको ये निकालने नहीं बोला है। हमको क्या निकालने बोला है, हमको बोला है कि वो झोला नंबर वन से हो, कौन सा झोला से हो, झोला नंबर वन से हो, तो ई वन बाई ई निकालने बोला है कि झोला नंबर वन से हो कौन सा बॉल, एक रेड और एक ब्लैक। क्या हो जाएगा ऊपर, probability of E into probability, sorry E one into probability of E by E one, denominator में क्या आ जाएगा, probability of E one into probability of E by E one plus probability of E two Into probability of E by E two plus probability of E three into probability of E divide by E three, ठीक है। और कुछ करना नहीं है, वैल्यू पुट कर देना है। चलो इसका हम वैल्यू पुट करके दिखाई दे रहे हैं, समझ आ जाएगा। वैल्यू पुट कर दे रहे हैं, देखो फाइनल में नहीं, वैल्यू कैसे ही पुट करेंगे, तुमको कैलकुलेट करना पड़ेगा ना। हम तुमको बता दे रहे हैं सबका आंसर, तब तुमको समझ आ जाएगा। ये ना कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके ना, ये कैलकुलेट से कैलकुलेट करके आ रहा है, हम बता दे रहे हैं, ये आ रहा है, एक second, A E by E one ना, ये आ रहा है one by five, one by five, ठीक है। ये कैलकुलेट से, कैलकुलेटर से आएगा टू बाई ट्वेंटी वन और ये आएगा टू बाई इलेवन, ठीक है। देख लिए, पता चल गया, ठीक है। तो अब हम लोग फॉर्मूला में डाल देते हैं, फॉर्मूला में डालेंगे कैसा दिखेगा देखो, ई वन बाई ई क्या हो जाएगा, झोला, झोला उठाने का टेक्निक कितना था, इधर लिखा हुआ है one by three, one by three, one by three, तो यहाँ पे चलो आ जाओ, कितना हो जाएगा one by three into one by five, one by three into one by five divide by one by three into two by twenty one, two by twenty one. अब हम इसका तुमको टेक्निक सिखाने वाले देखना, one by three into two by eleven plus one by three into two by eleven, यहाँ ट्वेंटी वन है, टू बाई ट्वेंटी वन, यहाँ पे है टू बाई इलेवन, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं। अब तुम बेवकूफ़ जैसा कैलकुलेटर से करने मत लगना, क्यों, तुम ऊपर एक तो चीज़ देखो वन बाई थ्री, देखो कैलकुलेटर भी इस्तेमाल करना है बट बेफिजूल का नहीं करना। नीचे से वन बाई थ्री क्या आ रहा है, कॉमन आ जा रहा है, आ रहा है, तो two by twenty one plus two by, अबे टू बाई ट्वेंटी वन कहाँ से लिख दे रहे, वन बाई फाइव को टू बाई ट्वेंटी वन लिखे, थर्ट वन बाई फाइव है यहाँ पे, ठीक है। ये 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 लिखे, ये लिखे, ये लिखे, ठीक है। हाँ वन बाई फाइव, यहाँ पे कितना हो जाएगा बोलो, two by twenty, two by twenty one, यहाँ पे आ जाएगा टू बाई इलेवन। ये और ये क्या हो गया, ये और ये कट गया, ठीक है। अब देखो अभी हम देख रहे हैं नीचे से तो नीचे से तो टू भी कॉमन आ रहा है, नीचे से तो यहाँ पे वन बाई फाइव आएगा, हाँ यहाँ पे वन बाई फाइव आएगा, यही बोल रहा था ना, हाँ यहाँ वन बाई फाइव आएगा, गलती से लिख दे रहे हैं बार बार, गलती से वन बाई फाइव कैलकुलेट कर लेना, one by five divided by इसका एलसीएम फेलसीएम ले लेके आ जाएगा। हम बता दे रहे हैं एलसीएम क्या आने वाला है, इसका एलसीएम आएगा वन वन फाइव फाइव, अरे तुम लोग तो एलसीएम भी ले लेगा, तुम लोग तो कैलकुलेटर से करने वाला है। Two thirty one plus hundred and ten plus two hundred ten, ठीक है। तो वन बाई फाइव डिवाइड बाई आएगा तुम्हारा Five five one by one one five five, जो कि आ जाएगा one by five into one one five five divided by two five five one, और इसको तुम कैलकुलेट करेगा, ये कट जाएगा, ये आएगा टू थर्टी वन, तो आंसर आ गया two thirty one divided by five five one. ठीक है, ख़त्म भाई। तो हम लोग दो एक्सरसाइज कर लिए आज probability का, ठीक है, probability का दो एक्सरसाइज कर लिए। तुम लोग को कुछ नहीं करना है, तुम लोग को अब एग्जाम्पल प्रैक्टिस करना है बस, और कुछ नहीं। जो डाउट आएगा पूछ लेना हमसे, ठीक है। चलो चल रहे तब।